आप सभी को मेरा साधर जयाजी नीद्र आत्मा चैनल पर प्रसारे धार्मिक समझार देख रहे सभी दर्शकों का मैं भिनंदन फिर एक बार स्वाध करता हूँ आज के धार्मिक वस्माजिक समझार कुछ इस प्रकार है गिद्डबाहा के नौजवान रोहिट सिंगला ने BCCI के राष्ट्य स्थर के अंपाइरिंग में जगा बना ली है इस संबंध गिद्डबाहा के रहने वाले रोहिट सिंगला के पुत्र संदीप सिंगला ने बताया कि BCCI के राष्ट्रिय अम्पाइरिंग के लिए हुई स्तर दो की परिक्षा को पास कर अब वह अंदर राष्ट्र क्रिकेट मैचों में बतौर अम्पाइर काम करेंगे रोहित सिंगला ने बताया कि उसने अपनी प्रात्मिक सिक्षा SD Memorial School की दर बहाद से प्राप्त की और साल में ही उसने पंजाब क्रिकेट एस्सेशन की तरफ से आयोजित अम्पाइरिंग टेस्ट पास किया और अंदर जिला क्रिकेट मैचों में अम्पाइरिंग की साल 2016 में उसने BCCI का स्तर एक का पहला टेस्ट पास किया फिर साल 2017 में स्तर एक का दूसर टेस्ट पूरे नौर्स में टॉप के रैंक हासिल कर पास कि जिसके चलते स्तर दो के टेस्ट के लिए कॉलिफाई किया अमपायार चुने अगया है नैशनल लेवनदा बहुत ही कुछी दिखालना है सारे परिवारों में बहुत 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 ही है इस चीज़ दी मैं ही चाहूंगा भी गहां होल भी जड़ा यूथ है को नशा दूरा तो दूर होके कोई नवी अगे वदे तागी नोकड़ों होल भी है तो दे उचाहित प्रत्साहना मिलेवी गहां कागे भीड़े विच कम तूरा है मुक्से से सोनुखेडा के साथ अब भ्रहंदन की रिपोर्ट आए बढ़ते हैं अगले समचार की ओर पंजाब शेरनी पर्यमपुजे साध्वीश्री प्रमोश्रीजी महारास साहिप की सुषिषष pension साध्वीश्री पृतिसुधर जी महारास साहिप ठाणे तीन लुधाना के द्रेशी सिद धार्मकमन हॉल में चातुर्मा सेतु विराजमा है इस मौके पर सभी साधवी भवंगुंतों ने मंगल में पार्ठे में परवचन किये इस मौके पर साधवी महराज ने फर्माया कि तुलसी विरिक्षना जानिये गाए ना जानिये ढोर, माता पीता मनुशना जानिये ये तीनों नंद किशोर अर्थात तुलसी को कभी विरिक्षना समझे और गाएं को कभी पशुना समझे तथा माता पीता को कभी मनुशना समझे क्योंकि ये तीनों तो साख्षात बगवान के रूप है भरुच के जहां मुनिशुवरत दादा का तीरत है वो भरुच में एक अनुपचंद नाम के श्रावक रहते थे सैयम की बहुत ही तलप थी किन्तु चारित्र मोहनिय कर्मा के उधाई से उनको चारित्र नहीं मिला था शादी की थी एक बेटी भी हुई थी और बेटी जब योग्यों उमर की हो गई तो बाग ने यही कहा कि बेटा मैं तो सैयम का स्विकार नहीं कर पाया हूँ करने जैसा तो सैयम का स्विकार ही है लुधाना से केमरन मदव के साथ अब इन्दन की रिपोर्ट दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज कल बैंकों में प्राइसा रखना उतना सुरक्षित नहीं माना जाता जतना की पहले समय में था हमने कई बार अख़बारों की सुरक्यों में पढ़ा है कि लोगों के अकाउंट में लागों जारो रुपए का फ्रॉड हुआ कई बार एटियम कार्ड के मामले भी सामने आए हैं आज इसी विशे पर हमारी टीम ने बैंक के ब्रांच मैनेजर से बात करने की कोशिश की और आज हम आपको पूरी रिपोर्ट दिखाने की कोशिश करेंगे जिसे कि आप सब इस तरक रहें और अगर आप साथ को ऐसी घटना घट सके तो आप तुरंट कारवाई कर सकें सर ये है स्केमिंग डिवाइस के पार्ट्स बादना यह इसकं डिवाइस के दोनों पार्ट्स हैं जो यह एटियम में आपके लगाय जाते हैं ATM में इसको यह लोग धंख से कराते हैं यह यहां पर card reader की जगहे दे इसको लगा देते हैं duplicate टीक है और एक यह है recording इनकी जिसमें memory card battery बगएरा सब यूज करते हैं इसको लगाने का इनका तरीका यह है यहां पर इठाल देते हैं यह keep ad के ठीक उपर जिसमें कि यहां पे कैमरा लगा हुआ है उस कैमरे से आपका कार्ड स्कैन होता है और पिन नमबर दोनों जाते हैं यह पूरा जाता है कैच करता लेता है और इसको ही दूसरे तरीके में यह लोग बना के सीलिंग है आपका इस पे लगा देते हैं अधर वाई जी धर ऐसी जगहे पे ल और गेजाने हैं चांप यह सक्थानि ची गे प्रोचनों का लाव लिया किवीज पुर्विस गन्टे में 2 गन्टे 2 गन्टे के लिए चोवियार कीजिए कि खय खारि कन खाया है एक वजे खाना क्यालिया ऐर तीन चार गजटे कुछ खाने वाले नहीं है खाने वाले नहीं है आपको मालूम है अब मैं दो तिन घंटा कुछ खाने वाला नहीं हूँ, कुछ पीने वाला नहीं हूँ एदि आपने संकल को नहीं किया, आपने कुछ भी नहीं खाया है क्योंकि आप खाने वाले नहीं है एक बज़े आपने खाना खाया है तीन-चार बज़े तक आप खाना खाने वाले नहीं हो लुद्धाना से केमरामन गंगन के साथ अब रिनंदन की रिपोर्ट दोस्तों आज के सबसे बड़ी खबर सामने आई है कि सेंटरल गवर्मेंट यानी पी एम मोदी द्वारा ये संदेश जारी किया गया है कि वाट्सेप मेसेंजर रातरी 11 बज़े से सुबा 6 बज़े तक बंद रहेगा हम जानते हैं कि कल रात से वाट्सेप पर वीडियो स्टेटर्स और फोटो डाउनलोड होना बंद हो गए हैं इसके उप्योग करताओं के संख्या बढ़ गई है और इसका उप्योग भी बहुत जबा हो रहा है जो कि देश के लिए हानेकारिक है और ये जानते हैं इसकी पूरी रिपोर्ट लुध्याना से कैमरामेन सोनों के साथ अब इन दन की रिपोर्ट लुध्याना में हुई तेज बारिच के चलते हटकम मच गया सडकों में और लोगों के घरों में पानिया जाने से लोगों को भारी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है कई लोग काम पर नहीं पहुंच पाए तो कई लोगों को सफर के लिए भी स्टेशन्स पर लंबाय दिजार करना पड़ रहा है दुकानों के अंदर पानी अजाने से लोगों का सारा स्टॉक खराब हो गया है जिससे कि उन्हें भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है लुधना से केमरामन गगन के साथ अब रिंदन की रिपोर्ट साइब बाबाजी का जनम 1830 श्रिटी में हुआ था वह एक फकीर थे और योगी थे इनके भगतों ने इने भगवान का दर्जा दे दिया था 15 अक्टूबर 1918 को बाबा ने श्रिटी में समाधी ली थी उन्होंने दुनिया छोड़ने का संकेत पहले ही दे दिया था उनका कहना था कि दिशेरा धर्ती से विदा होने के लिए सबसे अच्छा दिन है वे सधारन लोगों के पीछ रहेकर ही सधारन जिवन जीना पसंद करते थे उन्होंने प्रेम, क्षमा, दूसरों की सहायता, दान, सैयम, आत्मिक शांती, भगवान और गुरू के लिए समपरपन को नैतिक शिक्षा दी थी मना जाता है साही बाबा ने जीवन भर जुरुत मंदों की सेवा की जिसे लोग चमतकार भी कहते हैं साई जी कहते हैं, पल में अमीर है, पल में फकीर है, अच्छे करम कर ले बंदे, ये तो बस तकदीर है इसी कड़ी के तहद, आज आत्मा चैनल की टीम पहुंचे रुधाना के साई मंदर जहां हर धरम के लोग साई जी के दर्शन के लिए आए कहा गया है कि हर एक व्यक्ति जो सचे मंद से साई जी के शरन में आता है, उसकी मुराद अवश्य पूरी होती आई सुनते हैं, वहां मज़ूद लोगोंने क्या कहा बादार भी आते हैं, सिख भी आते हैं, हिंदू भी आते हैं, जो हमारा शहर है ना, इसमें कोई भी मातलब ऐसी बात नहीं, कोई हिंदू जाए कोई भी प्रोग्राम उसको सारे कठे होके, बदिया टांक तरीके नाल, बड़े सतकार दे नाल, उनों मनों दे जहां पे श्री साही दाम में शवरात्री मनाई जा रही है, और बाबा जी की स्थापना दिप्स भी आ जी है, साही बाबा जी का, यहां का महौल बहुत बड़ी है, जहां पे कोई धर्म का भेदवाब नहीं है, सब लोग मिलकर सिख साही, हिंदू, मुस्लम, सब इकठे मना जहां पे सभी आते हैं साही बाबा के, हर धर्म के लोग पोहिते हैं, बड़ी शर्दा से साही बाबा के दर्शन करते हैं और अपनी मुरादें पूरी करते हैं लुधानासिक क्यामरान सोनू के साथ अब निदन की स्पेशल रिपोर्ट लेने की अपील की, महरास साही ने प्रवचरों में फरमाया कि व्यक्ति अगर सही है तो वह कुछ सावित करने की कोशिश ना करें, बस सही बना रहे क्योंकि गवाही वक्त खुद देगा, महरास साही ने ये भी फरमाया कि जिंदगी दो दिन की है, एक दिन आपके हक में, ओजिन गरूर मत करना और जिस दिन खिलाफ हो तो थोड़ा सा सबर जरूर करना नामा कृती द्रव्यभावहे पुनत स्त्री जगज्यनं छेत्रे कालेच सर्वस्मिन अरहतह समुपास्महे आदिमं प्रिथिवीनाथ मादिमं निष्परेग्रहं आदिमं तेर्थनाथं चरिषभस्वामिनंस्तुमहां प्रिषभस्वामिनंस्तुमहां कामठे धर्नेंद्रेच स्वोचितं कार्मकुर्वती प्रभुस्तुल्य मनुवृत्ति पार्श्वनाथ श्रिगेश्टुवाव मुबाई से केमरमेन ब्लोईंदर के साथ अभिनादन की रिपोर्ट आगम ग्याता है उपाध्या प्रभर हिमाचल के स्री श्री श्री तेंदर मुनुजी महारास साइब श्री शतामबर सुधानकवासी जैन सभाज चांद मैमोरियल हौल रानी पाक जमू में भी राजमन है आप सब भी आत्मा चैनल के मातम से रुजाना रात आठ बजे से महारास साहब के प्रशनों का लाप लें एवं अधिक जानकारी के लिए आत्मा एप डाउनलोड करें भगवान महामीर पावन चरित गुरुदेवजी बंदो मन वच्च काय भव सागर को तरण में करो हुमारी सहाय जिन शाषन जिन वानी सदा जय वन्त हो श्रमन संग सदा अविचल मंगल हो मुक्तिको प्राक्ट श्रमन भगवान महविर्स्वामी उनकी परम पावन कल्यानी भागवति वानी वाचक प्रमुक श्री इंदर भोति गौतम आदी गंदर भगवन्त जुग प्रधानाचारिय परम पुज्य श्री सुधर्मा स्वामी जी महराज उनकी परम पावन पाठपरंप्रा वर्तमान आचारिय ध्यान योगी परम पुज्य श्री शिव मुनी जी महराज जम्मू से कैमरोन विकास के साथ अब रिंदन की रिपोर्ट जम्मू से कैमरोन विकास के साथ अब रिंदन की रिपोर्ट महा मिनत तुन जय का सेवा करोड जाप का आजन 4 अगस्त को दोपहर 11 बजे लुध्याना रोड रायकोट से श्रीचंदर जी समा दिस्ताल में आज़ित किया जा रहा है लुध्याना से आत्मा विउरकी रिपोर्ट मातम मुरा देवी मंडल बसंत विहार नूरवला रोड की तरफ से अपनी एहम मीटिंग के चलते कारकरम का अजन किया गया जिसका विशे एहंकार रखा गया इस मौके पर आयजकोँ द्वारा एहंकार के उपर निर्त्र नाटिका भी पेशी गई आजकोँ ने जनकारी दी कि उनका यह है कारकरम धार्मी के साथ संस्कृतिक भी है लुजाना से क्यामन गगन के साथ अब विननन की रिपोर्ट आज के समाचार बस हैं तक मैं भीननन कल फिर हज़ी रहूँगा कुछ और निधार्मिक और समाजिक समाचारों के साथ आप यहीं देखते रहे हैं और तब तक बने रहे हैं अत्मा चैनल के साथ आप सबी को मेरा साथ दर्जाजी ने इन्दर